CLASS 7TH EX1.2 question number 1। इसके तीन पार्ट हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 1 में वो क्या कहता है, write down a pair of integer. Pair of integer का मतलब क्या होता है कि दो आपने इंटीजर लिखने हैं। पेयर का मतलब ही ऐसा कि जिसमें दो नंबर आए। तो आपने फर्स्ट पार्ट के लिए दो ऐसे नंबर लिखने हैं कि जिनको सम करके माइनस सेवन आंसर आए। दोबारा सुन लो, फर्स्ट पार्ट में क्या कहता है, आपने इंटीजर्स का एक ऐसा पेयर लिखना है कि उन दोनों इंटीजर्स को अगर हम क्या करें, प्लस करें, तो हमारा आंसर किसके बराबर आए, माइनस सेवन आए। तो ऐसे तो बहुत सारे पेयर हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके सामने जो मैं यहाँ पे पेयर लिखूं वही होगा, बड़े सारे पेयर हो सकते हैं। देखो जैसे मैं ये लिखता हूँ, मैं एक इंटीजर लिखता हूँ, माइनस एट लिखता हूँ और उसके साथ लिख लेता हूँ 1 लिख लेता हूँ, ये मेरा पेयर। अब इनको ऐड करके देखते हैं हम कि क्या माइनस सात आता है। चलो देख लेते हैं। ये माइनस एट लिखा, उसमें प्लस वन किया, तो देखो क्या हुआ, प्लस माइनस माइनस कर देना है और बड़ी रकम का साइन माइनस का साइन, तो ये देखो माइनस सेवन आंसर आ गया। ये तो एक पेयर, कौन सा, माइनस एट और वन, जिनमें हम इन दोनों को अगर प्लस करते हैं, सम करते हैं, तो आंसर माइनस सेवन आ जाता है। ऐसे ही और बड़े सारे पेयर हो सकते हैं। एक और लेता हूं मैं, चलो देखते हैं, एक और पेयर लेते हैं। मैं एक ले लेता हूँ, माइनस सिक्स लेता हूँ और माइनस सेवन, इनको हम ऐड करके देखते हैं कि क्या इसका आंसर माइनस सेवन आता है। देखते हैं इसको। तो क्या क्या लिया मैंने, माइनस सिक्स लिया, उसमें मैं प्लस करता हूँ माइनस वन, तो ये माइनस सिक्स प्लस माइनस क्या हो गया, माइनस, और ये वन, माइनस माइनस प्लस, लेकिन साइन क्या हो गया, माइनस का। ये देखो इधर भी आंसर कितना आ गया, माइनस सेवन ही आ गया। मतलब कि अगर मैं ये वाला पेयर लेता हूँ इंटीजर का, माइनस सिक्स माइनस वन, और उनको सम करता हूँ, प्लस करता हूँ, तब भी मेरा आंसर कितना आ रहा है, माइनस सेवन आ रहा है। तो आप कोई भी, मतलब कि ये कंडीशन याद रखनी कि सम कितना आना चाहिए, माइनस सेवन के बराबर आना चाहिए। तो ऐसा तो कोई भी नंबर हो सकता है, आप अपनी मर्जी से कोई भी पेयर लिख सकते हो जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे। चलो बी पार्ट की तरफ आते हैं। इसमें भी आपने क्या करना है, इंटीजर का एक पेयर लेना है, लेकिन अब डिफरेंस करके कितना आना चाहिए, माइनस टेन आना चाहिए। चलो मैं आपके सामने एक लिखता हूँ, एक ये देखो, एक मैंने लिखा माइनस ट्वेल्व लिखा और माइनस टू, अब इनका डिफरेंस करके देखते हैं कि क्या माइनस टेन आता है कि नहीं आता है। ये लिखा मैंने माइनस ट्वेल्व, डिफरेंस करना था ना तो माइनस करना, ये माइनस का साइन लगाया और ये ब्रैकेट और ये फिर ये माइनस टू आ गया, तो ये आ गया minus twelve minus into minus क्या हो गया प्लस टू। अब देखो प्लस माइनस क्या हो गया माइनस और बड़ी रकम का साइन माइनस का साइन। तो आप देख सकते हो कि हमारा जो आंसर माइनस ट्वेल्व और माइनस टू के डिफरेंस को लेके आया तो वो माइनस टेन ही आया, तो वही हमें चाहिए था। ऐसे ही आप और भी ले सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपका आंसर यही आए, कुछ भी आपका आंसर आ सकता है, लेकिन ये कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए कि दो आप जो पेयर ले रहे थे, जो दो पेयर ले रहे थे उनका डिफरेंस जो है वो क्या आना चाहिए, टेन आना चाहिए, माइनस टेन आना चाहिए। चलो एक और देखते हैं, एक और आसान से एग्जांपल ले लेता हूँ। मैं लेता हूँ एक ले लेता हूँ, टू ले लेता हूँ और एक टेन ले लेता हूँ, दोनों प्लस के लेता हूँ, ठीक है। अब इनको करो डिफरेंस, करते हैं चलो डिफरेंस। सॉरी टू और टेन से नहीं हो पाएगा क्योंकि हमें डिफरेंस क्या चाहिए, माइनस टेन चाहिए। मैं ऐसे टेन को क्या करता हूँ, ट्वेल्व बना लेता हूँ। अब मैं करता हूँ ट्राई, ये देखो ये लिया टू, उसमें से किया ट्वेल्व को माइनस। अब देखो आंसर ज़रा माइनस टेन आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। छोटी रकम में से बड़ी रकम माइनस हो रही है, आपको पता है साइन माइनस का आता है और माइनस वैसे का वैसा ही करना होता है। तो ये देखो ये भी माइनस टेन आ गया। तो ये पेयर भी आप लिख सकते थे, आपकी मर्जी है, कुछ भी लिख लो। अब सी पार्ट जो है ये तो बहुत ही आसान है। आपने दो इंटीजर ऐसे लिखने हैं जिनका सम किसके बराबर आ जाए, ज़ीरो के बराबर आ जाए। इसमें ज़्यादा सोचने विचारने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। आपने दो नंबर लेने हैं इक्वल, कोई भी ले लो, वन ले लो, टू ले लो, कुछ भी ले लो। ये ट्वेल्व लिया माइनस का तो प्लस का ट्वेल्व साथ में ले लेना है, ठीक है। आप देखो इनको करो सम, ये माइनस ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व, दोनों रकमें सेम, साइन उल्टे, कैंसिल होके आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो। ऐसा ही कोई और भी पेयर ले सकते हो आप, कुछ भी ले लो। एक माइनस टेन ले लिया और साथ में सेम ही लेना है, टेन ले लेना है। इनको सम किया माइनस टेन और उसमें प्लस किया टेन, ये देखो दोबारा माइनस का टेन प्लस का टेन कैंसिल आउट हुआ तो आंसर कितना आ गया, ज़ीरो आ गया। तो इसमें तो कोई भी आप नंबर सेम सेम लेकिन साइन अपोजिट लेके उनको सम करोगे तो आंसर हमेशा क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर वन था। अब क्वेश्चन नंबर टू जो है ये ऐसा ही है, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखो इसका ए पार्ट क्या कहता है, write a pair of integer whose difference is eight. आपने यहाँ पे क्या करना है, पेयर ऑफ इंटीजर लिखना है जिसका डिफरेंस किसके बराबर आना चाहिए, आठ के बराबर आना चाहिए। सिंपल है, बहुत आसान है। आप क्या ले सकते हो, टेन के साथ टू ले सकते हो, दोनों प्लस के रकम में लिखो, ले लो आप। देखो ये क्यों लिया हमने, write a pair of integer whose difference is क्या, एट, एट अब डिफरेंस है ना, तो टेन में से टू करो ज़रा माइनस, कितना होता है वो, आठ ही तो होता है, हुआ कि नहीं हुआ ये आठ, तो ठीक है ये ले सकते हो आप, ठीक है। आप कोई और भी ले सकते थे, जैसे देखो हम और ले लें, अगर सोचते हैं अभी हम ले लें माइनस टू ले लें और माइनस टेन ले लें। अब इनका डिफरेंस करके देखते हैं, माइनस टू माइनस और फिर ये माइनस टेन सॉल्व करेंगे, माइनस टू माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस टेन। अब देखो प्लस माइनस माइनस कर दो और बड़ी रकम का साइन आ जाएगा, टेन का साइन प्लस का साइन, तो दस में से दो गया तो कितना हो गया आठ। तो आप ये पेयर भी ले सकते थे, इधर भी तो आंसर जो आपको चाहिए था वही आया ना, तो आप ये पेयर ले लो या ये पेयर ले लो, सेम ही बात हुई। अब देखो अगला पार्ट, राइट एंड नेग, अब अपनी मर्जी नहीं करना, एक नेगेटिव इंटीजर लेना है और एक पॉजिटिव इंटीजर लेना है और उनका सम किसके बराबर आना चाहिए, माइनस पाँच के बराबर आना चाहिए। क्या लेना है आपने, एक नेगेटिव इंटीजर और एक पॉजिटिव इंटीजर। तो हम क्या करते हैं, एक माइनस आठ के साथ तीन ले लेता हूँ मैं। अब इनको सम करके देखो, माइनस एट में प्लस थ्री किया, प्लस माइनस क्या हो गया, माइनस, बड़ी रकम का साइन माइनस का साइन, तो ये देखो पाँच आ गया, तो ले सकते हो, बिल्कुल ये ले सकते हो। ऐसे ही कोई और पेयर को भी ढूंढने की कोशिश करो, ठीक है। अब इसके बाद आगे इसका सी पार्ट है, राइट एंड नेगेटिव इंटीजर, एक नेगेटिव इंटीजर लेना है आपने और एक क्या करना है पॉजिटिव इंटीजर, और उनका डिफरेंस जो है वो किसके बराबर आना चाहिए, माइनस तीन के बराबर। एक नेगेटिव इंटीजर लेना है, माइनस टू ले लेते हैं, इसके साथ एक पॉजिटिव इंटीजर लेना है, वन ले लेते हैं। अब इन दोनों को डिफरेंस करके देखो कि क्या माइनस थ्री आता है। ये लिया मैंने माइनस टू, डिफरेंस मतलब माइनस करना, ये लिया माइनस का साइन और उसमें से वन किया माइनस। अब ये देखो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, लेकिन साइन क्या आ गया माइनस का आ गया। तो देखा आपने ये आ गया माइनस का तीन, हमने ये दो इंटीजर लिए उनका डिफरेंस करके माइनस तीन आना चाहिए। तो ये जो माइनस टू और वन लिया ये मैंने लिया, आप कोई और भी ट्राई कर सकते हो, इनकी जगह कोई और इंटीजर लेकर के देखो कि हाँ आंसर जो है वो माइनस तीन जिसका आएगा वही सेटिस्फाई करेंगे, वही आप पेयर जो है वो ले सकते हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर वन टू थे एक्सरसाइज वन पॉइंट टू के, इनको ध्यान से आपने समझना है और फिर अपनी कॉपियों पे नोट भी कर लेना है। Thanks.